अस्टेलिया के गोर्ड कोस्ट में 21 में कॉमन विल्थ गेम्स का हुआ भववे इनाउगरेशन भारत में कॉमन विल्थ गेम्स के लिए भेजा है 270 खिलाडियों का दल। इस साल देश में सुखे के आसार नहीं, जादातर हिस्सों में होगी सामानने बारिश। केंदर सरकार के खिलाफ और विश्वास प्रस्ताव पर समर्थन जुटाने के लिए चंदर बाबु नाइडू दिल्ली में आठ पार्टियों की नौ नेताओं से मिले। युएन की नई टेररिस्ट लिस्ट जारी दाउद हाफित समेत 149 पाक आतंकियों और संगटनों के नाम। बारवी के री एकजाम को चनवती देनी वाली याचिका खारिश सुप्रीम कोट ने कहा मामला कोट के दायरे से बाहर। एक उम्मीदवार एक सीट मामले में चुनावा योग ने दिया समर्थन सुप्रीम कोट में दायर किया हलफ नामा। राजस्थान में तोड़ी गई राष्ट पिताप महात्मा गांधी की प्रतिमा, प्रतिमा से छेड़ चार का मामला त्रिपुरा में लेलिन की मूर्ती के तोड़ने के बाद शुरू हुआ था। जानलेवा बिमारी से जूच रहे है विवादित अभिनेता के आर के खुद खुलासा करके बताया बस एक दो साल जिवित रहूँगा। यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब करिए लोकमत न्यूज हिंदी के नाम से और फेस्बुक पर हमारा पेज लाइक करना ना भूलें।